हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A B C classes by Rajan Verma. जैसा कि आप सभी को पता है, लेखपाल का math, lekhpal math 25 out of 25 batch चल रहा है, जहां पे आपका Percentage, लाभ और हानि, बट्टा और lcm और hcf चैप्टर खत्म हो चुके हैं। आज हम शुरू करेंगे yugpat sameekaran, linear equation of two variables. yugpat sameekaran में हमें जो पढ़ना है वो क्या है, दो चरों के रैखिक समीकरण। ये आपका हाई स्कूल में आप लोगों ने पढ़ा होगा। जब देखिए एक क्वेश्चन मैंने लिखा हुआ है, इसको सॉल्व कराऊंगा, इसके बाद इन सारी चीजों को समझाऊंगा कि क्या होता है और इसमें कौन-कौन सी कंडीशन होती है, कैसे सोल्यूशन किया जाता है। उसके पहले आप सभी को ये बता दूं, ये, ये जो वीडियो है इसको मैंने पब्लिक कर रखा है, ठीक है। जो Part 2 आएगा और इसके बाद जो मैं द्विघात समीकरण पढ़ाऊंगा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो सारी चीजों को मैं मेंबरशिप में, अ, ट्वेंटी नाइन रुपीज है, कितना है, केवल ट्वेंटी नाइन रुपीज है। ट्वेंटी नाइन रुपीज में आप ज्वाइन कर लेंगे तो आपको पुरानी सारी वीडियोज, जो चैप्टर हैं सारी वीडियोज आप देख सकते हैं। आप ये वीडियो, आप ये वीडियो चाहे जब देख रहे हो, जिस दिन आप ज्वाइन करेंगे आप मेरे सारे वीडियो देख सकते हैं जो मैं लेखपाल के लिए पढ़ा रहा हूं। और यहां से आप जो पढ़ लेंगे तो बिल्कुल बेसिक से पढ़ा रहा हूं, मैथ में आपका बिल्कुल भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं आएगी। देखिए मैंने, अ, hcf और lcm में 60 क्वेश्चन कराए हुए हैं जो कि बहुत ही अच्छे लेवल के हैं और आपके सारे कंसेप्ट यहाँ पे रखे हुए हैं, ठीक है ना। अ, और आपका यहीं पे profit and loss and discount हो गया 50 से 60, और Percentage जो है मैंने वहां पे भी इतने ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन करा दिए हैं कि आप सभी को मतलब एक अलग से केवल, अ, आपको प्रीवियस ईयर पेपर ही लगाना रहेगा और कोई भी दिक्कत नहीं रहेगा, ठीक है ना। बस आप अगर जितना मैं पढ़ा रहा हूं उतना प्रैक्टिस करते रहिएगा, ठीक है। अच्छा, आप ज्वाइन कैसे करना है बस एक मिनट में ये बता देता हूं, फिर बढ़ते हैं अपने चैप्टर की तरफ। मेरे चैनल के सब्सक्राइब बटन के बगल में ज्वाइन का एक ऑप्शन है, ज्वाइन पे क्लिक करेंगे, वहां पे आप वीजा कार्ड और मास्टर कार्ड से पेमेंट करके ट्वेंटी नाइन रुपीज पेमेंट करके ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप गूगल पे से पेमेंट करके ज्वाइन कर सकते हैं। गूगल पे से पेमेंट करने में आपको दिक्कत आएगी, इसलिए लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप देख के ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अपने चैप्टर की तरफ। सबसे पहले आपको एक क्वेश्चन दे रखा है, two x plus three y is equal to thirteen और four x minus y is equal to five, तो x तथा y के मान बताइए। मुझे पता है ये क्वेश्चन बच्चों की तरह है, बच्चों वाले हैं, लेकिन अब आपके लेखपाल में कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछ देखने को मिलेंगे। चलिए देखते हैं ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना होता है। आपके पास एक इक्वेशन है two x plus three y बराबर तेरह, ठीक है। ये आपका इक्वेशन क्या हो गया, ये इक्वेशन फर्स्ट हो गया। एंड उसके बाद आपका अगला इक्वेशन है four x minus y is equal to five, ठीक है। ये इक्वेशन टू हो गया आपका, ठीक है ना। अब यहां पर देखिए आपके पास दो चर हैं, यहां पे आपने जैसा कि देखा दो चरों के रैखिक समीकरण, ठीक है। अब यहीं पे मैं आपको समझाना शुरू करता हूं, फिर इसको हम सॉल्यूशन बताएंगे। देखिए अगर मैंने लिखा four x minus three is equal to zero, तो सबसे पहली बात यहां पे बात आ रही है समीकरण की, किसकी, इक्वेशन की बात आ रही है। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या ये एक इक्वेशन है?
क्या four x minus three is equal to equation है, या फिर four x is equal to three ये इक्वेशन है, या फिर मैंने लिख दिया फोर एक्स प्लस थ्री, क्या ये इक्वेशन है? तो यहां पर अगर हम देखें तो four x plus three equation नहीं है, लेकिन अगर यहीं पर four x plus three is equal to zero लगा दें तो ये आपका एक समीकरण बन गया, ये आपका एक इक्वेशन बन गया। उसी तरीके से four x minus three equal to zero है तो ये आपका एक इक्वेशन है, ये भी आपका एक इक्वेशन है, ठीक है। Four x equal to three ये भी आपका एक इक्वेशन है, लेकिन ये आपका एक चर वाला, एक चर वाला आपका इक्वेशन है, समीकरण है। कहने का मतलब है linear equation of one variable. यहां पे कितने वेरिएबल है? केवल एक वेरिएबल है। X और y जो होते हैं हमारे क्या होते हैं, ये वेरिएबल होते हैं, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, वेरिएबल्स, ठीक है, जिसको हम हिंदी में कहेंगे चर, ठीक है। और एक होते हैं अचर। तो अचर क्या होता है, अचर क्या होता है, एक होता है चर, एक होता है अचर। जैसे कि मैंने लिखा two x plus three y equal to thirteen, ठीक है ना। तो यहां पर x और y की वैल्यू जो है वो चर, चर मतलब क्या होता है, बदलते, बदल सकते हैं, ठीक है। तो x और y की वैल्यू बदल सकते हैं, लेकिन टू और थ्री को हम नहीं बदल सकते हैं। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, ठीक है बच्चों, बेसिक सीखना बहुत जरूरी है। मैंने अगर आपको एग्जांपल दिया, एक लिखा हुआ है x plus y equal to twenty, ठीक है, और यहां पर लिखा हुआ है twelve plus eight equal to twenty, ठीक है ना। तो यहां पर इसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं, बीस और आठ बराबर बीस होगा। लेकिन यहां पर आपको अगर x plus y equal to twenty मैं बोलूं तो आप x की वैल्यू टेन रख सकते हैं, तो y की वैल्यू टेन रख सकते हैं। मतलब x और y की वैल्यू क्या होती है, ये बदलते रहते हैं, x और y बदलते रहते हैं। इसको मैं आठ रख दूं तो इसको मैं बारह रख सकता हूं, इसको मैं छह रख दूं तो इसको मैं चौदह रख सकता हूं। आप समझ रहे हैं कि कुछ भी रख सकते हैं आप। तो इसको हम कहते हैं चर। और ये जो हमारे टू और थ्री, और देखिए x के साथ आपका टू है तो इसको हम कहते हैं कोफिशिएंट, गुणांक। क्या कहते हैं हम, गुणांक कहते हैं, ठीक है ना। तो ये गुणांक हो गया हमारा, ठीक है। तो बात समझ में आई, x plus ये हमारा चर और अचर आपको समझ में आया, किसको मैं चर कह रहा हूं, किसको मैं अचर कह रहा हूं, ठीक है। तो चर को इंग्लिश में वेरिएबल बोलते हैं, ठीक है ना। तो आपका ये जो हो गया, ये आपका वन variable का हो गया, ठीक है ना, linear linear equation of one variable. लेकिन आपको पढ़ना क्या है, linear equation of two variable. तो आपका देखिए एक एक ये हो गया x और एक हो गया y। अगर मैंने लिख दिया four x plus three y is equal to twenty, तो अब यहां पे आपका एक वेरिएबल x हो गया और एक वेरिएबल क्या हो गया, y हो गया। तो आपके पास ये पहला वेरिएबल और ये दूसरा वेरिएबल, तो हम इसको क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे linear equation of two variables, क्योंकि यहां पे आपके दो वेरिएबल हैं, दो चरों के रैखिक समीकरण। अब एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखिएगा, अगर आपके पास, अगर आपके पास एक वेरिएबल है, ठीक है, तो समीकरण कितने होने चाहिए, एक होने चाहिए। इसको नोट कर लीजिएगा। अगर आपके पास एक वेरिएबल है तो आपके पास एक वेरिएबल है तो आपके पास एक समीकरण होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास दो वेरिएबल हैं, जैसे कि x और y, अगर मैं आपसे कह दूं कि 2x प्लस थ्री वाई बराबर थर्टीन, इसको हल करके दिखाइए, इसको सॉल्व करिए, तो आप इसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहां पे दो चर हैं, x और y दो चर हैं, और जब तक, जब आपके पास दो चर होंगे तो दो चर होने पर आपके पास दो समीकरण होने आवश्यक हैं। इसी प्रकार अगर आपके पास तीन चर हो गया, two x plus three y plus four z बराबर ट्वेंटी फाइव, ठीक है, तो अगर आपके पास तीन वेरिएबल हो गया, तीन चर हो गए, ठीक है ना, तो आपके पास तीन समीकरण होना भी आवश्यक है, अदरवाइज इसको आप सॉल्व नहीं कर सकते हैं। अगर मैं आपसे कहता हूं कि अगर किसी क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि तीन, तीन, तीन वेरिएबल होने पर क्या दो समीकरण, तीन वेरिएबल हैं और दो समीकरण हैं, तो क्या इसको हल किया जा सकता है? तो इसको हल नहीं किया जा सकता है, ठीक है, इसको हल नहीं किया जा सकता है। यहां तक बात समझ में आ गई। एक बार वीडियो को रिपीट कर लीजिएगा, मेरी बातों को ध्यान से सुन लीजिएगा। अब ऐसे क्वेश्चन को अगर हमें सॉल्व करना है तो हम क्या करेंगे, two x plus three y बराबर तेरह है और फोर एक्स माइनस वाई बराबर पांच है। आराम से समझिएगा, एक्स और वाई की आपसे वैल्यू पूछी जा रही है। एक तो ऑप्शन, ऑप्शन को पुट करके हम निकाल सकते हैं, एक्स और एक्स की वैल्यू दो है, वाई की वैल्यू थ्री है, वो आपका एक अलग तरीका है। हर जगह उसको आप इंप्लीमेंट करेंगे तो टाइम भी ज़्यादा लग सकता है। अब आप समझिए यहाँ पे कैसे करेंगे हम क्वेश्चन को। देखिए two x plus three y बराबर तेरह, फोर एक्स माइनस वाई बराबर पाँच। हमें क्या दिख रहा है, सबसे पहले यहां दिखा ये प्लस का है, y जो है प्लस का है और यहां पे दिख रहा है y जो है माइनस का है। तो अगर हम इसको क्या करें, सॉल्व करें, इक्वेशन एक और दो को अगर हम जोड़ दें तो हमारा प्लस और माइनस क्या होगा, कट जाएगा। लेकिन कटने पे क्या होना चाहिए, पूरा पूरा कटना चाहिए। इसलिए मैंने क्या किया, इक्वेशन टू में क्या किया, मैंने थ्री का मल्टीप्लाई कर दिया। जैसे ही मैंने थ्री का मल्टीप्लाई किया, मतलब जो यहाँ पे थ्री था उसी का मल्टीप्लाई कर दिया। जैसे ही मैंने मल्टीप्लाई किया तो क्या हो गया, चार तिहाई बारह, ठीक है, तो यहाँ पे भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ पे भी हो जाएगा और यहाँ पे भी हो जाएगा। तो आपका चार तिहाई बारह एक्स माइनस तीन वाई बराबर पंद्रह हो गया। और हम यहाँ पे हमारा पहला इक्वेशन तो वैसे ही रहेगा, two x plus three y बराबर तेरह हो गया। अब इक्वेशन ये हमारा जो फर्स्ट और सेकंड है इसको हम क्या करेंगे, सॉल्व कर देंगे। तो यहाँ पे आप देखिए ये और ये तो कट गया आपका, प्लस और माइनस कट गया, बारह और दो कितना हो गया, चौदह एक्स हो गया, और यहाँ से पाँच तीन आठ हो गया और दो हो गया, तो x बराबर कितना हो गया, चौदह दूनी अट्ठाईस, x बराबर हमारा दो आ गया। अब हमारे पास जो इक्वेशन है ना, पहला इक्वेशन या दूसरा इक्वेशन, दोनों समीकरण में किसी में भी आप x की वैल्यू को रख दीजिए। तो मैं पहले में ही रख देता हूं, ठीक है। तो टू इंटू एक्स कितना हो गया, फोर हो गया, प्लस थ्री वाई हो गया बराबर तेरह हो गया, तो यहाँ से थ्री वाई बराबर आपका क्या हो गया, तेरह माइनस चार हो गया, और थ्री वाई बराबर नौ हो गया, और वाई बराबर आपका तीन हो गया। तो यहाँ से x की वैल्यू आपकी दो आ गई और y की वैल्यू तीन आ गई, तो आपका ऑप्शन कौन सा सही है, x बराबर दो y बराबर तीन, आपका ये ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है ना। चलिए अब आगे देखते हैं इसमें और क्या-क्या चीजें हैं। आइए अब देखते हैं x और y के मान ज्ञात करने के लिए आपके पास दो तरह की विधि है। विधि मतलब मेथड है आपके पास। जैसे कि मैंने आपको इक्वेशन लिख के दिया x प्लस थ्री वाई बराबर ग्यारह, फोर एक्स माइनस वाई बराबर पाँच, ठीक है ना। तो इसको अगर आपको सॉल्व करना है, इसको आपको सॉल्व करना है तो आपके पास दो मेथड हैं। एक है आपके पास एलिमिनेशन मेथड, एलिमिनेशन मेथड, और दूसरा आपके पास कौन सा है, दूसरा है आपके पास क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। दूसरा मेथड क्या है, क्रॉस मल्टी मल्टीप्लिकेशन, ठीक है ना, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम हिंदी में कहते हैं वज्र गुणन विधि, ठीक है ना। हिंदी में नाम थोड़ा सा कठिन है, ठीक है। और एलिमिनेशन मेथड को हम कहते हैं विलोपन विधि, ठीक है, विलोपन विधि। तो यहाँ पर हम इस, इस क्वेश्चन को, यहाँ पर हमें x और y की वैल्यू को निकालना है। हम इसको एक बार विलोपन विधि, विधि से करेंगे और एक बार वज्र गुणन, गुणन विधि से करेंगे, ठीक है ना। देखिए हिंदी में बोलने पे लड़खड़ा जा रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए आज के पहली क्लास में मैं आपको बेसिक कंसेप्ट सिखा रहा हूँ। क्वेश्चन अच्छे अच्छे जो हैं आपको नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, लेकिन ये बेसिक अगर आप सीख गए तभी तो आप क्वेश्चन कर पाएंगे। देखिए विलोपन विधि का मतलब क्या है, सेम वही जो अभी इसके पहले मैंने बताया था, x प्लस थ्री वाई बराबर आपका ग्यारह है और यहाँ पे फोर एक्स माइनस वाई बराबर आपका फाइव है। तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे थ्री वाई दिख रहा है प्लस का और यहाँ पे माइनस का वाई दिख रहा है, तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे थ्री का मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ पर भी थ्री का मल्टीप्लाई कर देंगे और यहाँ पर भी थ्री का मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये आपका इक्वेशन क्या हो जाएगा, x प्लस थ्री वाई बराबर ग्यारह और ये हो जाएगा चार तिहाई बारह एक्स, बारह एक्स प्लस, सॉरी माइनस है, क्या है, माइनस है, माइनस थ्री वाई बराबर पंद्रह, ठीक है ना। ये आपका हो जाएगा, यहां से इसको हम काट देंगे, ये हो गया बारह और एक तेरह, एक्स बराबर छब्बीस, और यहां से x बराबर आपका कितना आ गया, दो आ गया, x बराबर दो आ गया। अब x की वैल्यू को आप इक्वेशन, ये इक्वेशन फर्स्ट था और ये इक्वेशन टू था आपका, तो इसमें पुट कर देते हैं तो टू प्लस थ्री वाई बराबर इलेवन और ये टू इधर जाएगा तो कट जाएगा, तो थ्री वाई बराबर नाइन, तो वाई बराबर आपका कितना आ गया, थ्री आ गया। तो ये विलोपन विधि के द्वारा हमने देखा कि x बराबर दो आया, y बराबर आपका तीन आ गया, ठीक है। अब हम देखते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड किस तरीके से काम करता है, ठीक है ना। अब हम दूसरा मेथड देखते हैं।
बहुत ही अच्छा मेथड है, ठीक है। और इन सब पे क्वेश्चन बनते हैं आपके, मैं आगे सारे क्वेश्चन कराऊंगा, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली आपको, ठीक है ना। चलिए अब देखते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। तो चलिए देखते हैं अब हम दूसरे विधि से किस, इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। वज्र गुणन विधि, यहाँ पे आपको क्या करना है, गुणन विधि से आपको समझ में आ रहा है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से कि कुछ क्रॉस करके ही करना है। देखिए वन का मल्टीप्लाई यहाँ पे क्या है, इक्वेशन वन ये है और इक्वेशन टू आपके पास ये है। तो y का जो गुणांक है, कोफिशिएंट है, वो क्या है, माइनस वन है। माइनस वन का मल्टीप्लाई यहाँ पे करेंगे तो क्या आएगा, माइनस वन आएगा। उसके बाद आपको माइनस ही लगाना है, क्या लगाना है, माइनस लगाना है। और उसके बाद अब आप यहाँ पे देख रहे हैं क्या आ रहा है, चार है और यहाँ पे क्या है, प्लस का तीन है। ब्रैकेट बंद कर दिए, कर दीजिए, चार तिहाई बारह हो गया, चार तिहाई बारह हो गया, ठीक है ना। अब ये जो आपका हो गया, ये आपका x का जो सबसे पहले है, मेरी बात को समझिएगा, ये बात समझ में आ गई। मैंने गुणा किया, इसका इधर, इसका इधर, और बीच में माइनस का निशान होता है, और ये किसका हो गया, यहाँ पे हम x लिखेंगे, क्यों, जो हमारा सबसे पहले रहेगा हम उसी को लिखते हैं, ठीक है ना। यही हमारा पहले है x में, तो x लिखेंगे। बराबर हम क्या करेंगे, अब इसके बराबर हम करेंगे, इसका गुणा इधर करेंगे, ठीक है ना। तो माइनस का ग्यारह, माइनस का एक और ग्यारह में गुणा करेंगे तो माइनस का ग्यारह हो गया, फिर माइनस लगाएंगे और ये पाँच है और ये तीन है तो कितना हो गया, पंद्रह हो गया। यहां तक बच्चों मेरे हिसाब से आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर आपने ये मेथड सीख लिया, क्वेश्चन बहुत आसानी से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। उसमें क्या होता है, उसमें थोड़ी दिक्कत है, जब बड़े क्वेश्चन आएंगे ना तो थोड़ी दिक्कत आएगी, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे अब ये क्या हो गया, माइनस का वन माइनस का ट्वेल्व और आपका हो गया x बराबर कितना हो गया, माइनस का इलेवन और माइनस का फिफ्टीन, ठीक है। तो ये हो गया माइनस का थर्टीन एक्स बराबर और पाँच और एक छः, माइनस का छब्बीस, माइनस से माइनस कट गया और x बराबर कितना आ गया आपका दो आ गया, ठीक है। अब x बराबर दो आ गया तो x की वैल्यू को पुट कर दीजिए, ठीक है ना, x की वैल्यू को किसी में भी पुट कर दीजिए तो x प्लस थ्री वाई बराबर आपका इलेवन है, तो x की वैल्यू को मैं यहाँ पे पुट कर देता हूँ तो आपका हो गया टू प्लस थ्री वाई बराबर ग्यारह और यहाँ से थ्री वाई बराबर आपका क्या हो गया, ग्यारह में से दो गया नौ हो गया, तो y बराबर तीन त्रिक का नौ, y बराबर आपका तीन, ये आपका आंसर आ गया। तो आपके आंसर वही आ गए जो कि आपका आंसर विलोपन विधि से जो आपका आंसर आया था वही वही आंसर आपका अभी भी आया है। तो ये दो तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए देखते हैं इस पर बेस्ड एक अगला क्वेश्चन। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। x और y के मान आपको ज्ञात करने हैं। पहला इक्वेशन है four x plus five y बराबर thirty one and seven x minus two y बराबर ट्वेंटी टू। वज्र गुणन विधि से आपको सॉल्व करना है। उसके पहले आपको एक बात बता दें, आप ये बताइए आपके पास दो इक्वेशन मैंने दिए हुए हैं, a x plus b y plus c बराबर zero, a x square plus b y plus c बराबर जीरो। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि इनमें से ये वाला जो इक्वेशन है और ये वाला जो इक्वेशन है, कौन सा समीकरण रैखिक समीकरण है, कौन सा समीकरण रैखिक समीकरण है, या फिर कौन सा इक्वेशन LINEAR EQUATION है। तो देखिए यहां पर इसकी एक प्रॉपर्टी याद रखिएगा, LINEAR EQUATION वही होता है, LINEAR EQUATION वही होता है जिनके चर के घात का मान या पावर बोलिए, चर के पावर का मान हमेशा एक होता है। जैसे यहां पे x है इसकी पावर वन है, यहाँ y है इसकी पावर वन है, ये आपका LINEAR EQUATION है। लेकिन यहाँ पे x के पावर क्या है, दो है, तो ये आपका LINEAR EQUATION नहीं है। ये बात भी हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अब आगे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं वज्र गुणन विधि से, ठीक है ना। अगर मजा आ रहा हो तो दोस्तों जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा बैच, क्योंकि मैं बिल्कुल इतने शानदार तरीके से ईमानदारी से आप चीजों, अच्छा हाँ एक चीज और बता दें, दस मार्च, दस मार्च तक आप सभी का ये पूरा का पूरा मैथ खत्म कर दूंगा मैं, ठीक है ना। चलिए अब वज्र गुणन विधि से हम जब करेंगे तो फिर वही बात है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो इसका मल्टीप्लाई यहाँ पे करेंगे तो हो गया चार दूनी आठ, और फिर माइनस लगाएंगे और ये कितना हो गया सात पच्चे पैंतीस, माइनस का पैंतीस, और ये किसका हो गया, ये पहले x है तो x हो गया बराबर। अब, अब क्या करेंगे हम, अब हम करेंगे माइनस टू का मल्टीप्लाई इधर करेंगे तो कितना हो जाएगा दो एक कम दो और दो तिहाई छः, और ये माइनस का हो गया, और यहाँ पे फिर माइनस लगाएंगे और यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमेशा माइनस ही आता है, ठीक है ना। आगे क्वेश्चन करेंगे और समझ में आएगा। और बाईस पच्चीस कितना हो गया, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, ठीक है ना, एक सौ दस हो गया, ठीक है, कितना हो गया एक सौ दस हो गया, पाँच दूनी दस और दस एक ग्यारह, ठीक है। अब ये हो गया आपका। अब इसको अगर हम सॉल्व कर लें तो कितना हो जाएगा आपका, आ, इसको, ठीक है ना, ये आपका कितना हो जाएगा आठ पाँच, आठ पाँच तेरह, तीन हासिल लगा एक, तीन और एक चार, तिरालीस हो गया माइनस का एक्स बराबर ये कितना हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा एक सौ बहत्तर, कितना हो जाएगा एक सौ बहत्तर, और ये माइनस का होगा तो माइनस से माइनस कट गया, और forty three x, forty three, ठीक है, फोर्टी थ्री एक्स बराबर वन सेवेंटी टू, यहां से एक्स बराबर कितना हो जाएगा चार तीन बारह और चार चौक सोलह एक सत्रह, तो एक्स बराबर आपका चार आ गया। अब जहां आपकी एक्स की वैल्यू आ गई उठा के कहीं भी रख दीजिए। चलिए इस बार इक्वेशन टू में रख देते हैं, तो सात चौक अट्ठाईस हो गया माइनस टू वाई बराबर बाईस हो गया, ठीक है ना। तो यहां से आपका टू वाई बराबर कितना हो गया, माइनस का टू वाई बराबर कितना हो गया बाईस और माइनस का अट्ठाईस, तो कितना आ जाएगा माइनस का छः आ गया और टू वाई, तो यहां से माइनस माइनस कट गया, दो तिहाई कट गया, तो वाई बराबर आपका तीन आ गया। यहां तक बात समझ में आ गई, वज्र गुणन विधि अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम रैखिक समीकरण, दो चरों के रैखिक समीकरण के इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के ऊपर बात करते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अब इसमें देखिए, अब आपका रैखिक समीकरण के हल में यहां पर जो अब मैं आपको बताने जा रहा हूं ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक है। यहाँ पे इन, इन चीजों को अगर आप समझ गए तो यहाँ से क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलने ही मिलने हैं। देखिए हम मान के हमारे पास दो लाइनें हैं, लाइन वन लाइन टू।
A one x plus B one y plus C one बराबर जीरो और लाइन टू क्या है, A two x plus B two y plus C two बराबर जीरो। आपके पास दो लाइनें हैं और यहाँ पर तीन तरह के केस हैं, case one, case two, case three. हम पहले केस की बात करेंगे। यहाँ पर हमारे पास दो समीकरण हैं, x plus x minus two y बराबर zero and three x plus four y minus twenty बराबर जीरो। अगर हम यहाँ पे देखें आपका जो a one upon a two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two, ये लिखा हुआ है और ये डज नॉट इक्वल टू हो गया, मतलब ये बराबर नहीं है। तो आपका जो ये समीकरण है, जो केस वन है, ये क्या कहलाएगा आपका इंटरसेक्ट। क्या इंटर इंटरसेक्ट इंटरसेक्ट कर रही हैं और इंटरसेक्ट कर रही है मतलब लाइन वन और लाइन टू एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं। ठीक है, ये बात समझ में आ गई इसको, या फिर हम कह सकते हैं प्रतिच्छेद कर रही हैं। क्या कर रही हैं? प्रतिच्छेद कर, पर, प्रतिच्छेद करेगी। ठीक है, अच्छा जब इंटरसेक्ट करेंगी तो यहां पे मोस्ट इंपॉर्टेंट लिखिएगा, इसका कितना सॉल्यूशन होगा, इसका केवल एक सॉल्यूशन होगा। ठीक है, एग्जैक्टली वन सॉल्यूशन, ठीक है ना, एग्जैक्टली वन सॉल्यूशन, या फिर आप यूनिक सॉल्यूशन भी बोल सकते हैं, Q U E, unique solution. ठीक है, अब हम यहां पर देखिए इसको कंपेयर करके दिखाते हैं। ए वन की वैल्यू कितनी हो गई, वन हो गई, वन अपॉन ए टू कितनी, कितना हो गया, थ्री हो गया, is equal to B one कितना हो गया, माइनस टू, और बी टू कितना हो गया, फोर हो गया, एंड सी वन कितना हो गया आपका, सी वन जीरो हो गया, और कितना हो गया, माइनस ट्वेंटी हो गया। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ना ये इक्वल है ना ये इक्वल है, कोई भी इक्वल नहीं है। अब हम अगर दूसरे केस की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए A one upon A two is equal to B one, B one upon B two is equal to C one upon C two. तो ये हमारी जो लाइन, ये जो हमारा कंडीशन है, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं कोइंसिडेंट, कोइंसिडेंट, कोइंसिडेंट लाइंस, ठीक है ना। और हिंदी में अगर हम बोलें तो इसको क्या बोलेंगे, संपाती। क्या बोलेंगे, संपाती बोलेंगे, संपाती होंगी, ठीक है। अब इसके बाद अब जब आपके पास कोइंसिडेंट वाली कंडीशन आएगी, जब ये केस आएगा, तो चलिए हम यहां पर देखिए ये वाला कंडीशन हमारा फॉलो करता है, तो हमारा यहाँ पे हल क्या होगा। देखिए जब चीजें संपाती होंगी, कोइंसिडेंट होंगी, तो यहाँ पर आपका जो देखिए इंटरसेक्ट ऐसे करती है जो कि मैंने बताया, और संपाती वाले कंडीशन में क्या होगा, एक ही लाइन पे चलेंगी, ठीक है ना, लाइन वन लाइन टू ये आप देख रहे हैं बिल्कुल ऐसे रहेंगी। जब ऐसा कंडीशन आएगा तो यहां पर जो आपका हल होगा वो क्या होगा, अनंत होगा। हल क्या होगा आपका, अनंत होगा, या फिर आप इन्फाइनाइट बोल सकते हैं, ठीक है। अब यहां पे हम इसमें रख के देख लेते हैं, तो two upon four is equal to three upon six is equal to minus nine upon minus eighteen, ठीक है। इसको इसको काट दिया, एक बटा दो एक बटा दो और एक बटा दो, ठीक है। तो ये आपका इक्वल है, इसका मतलब ये सेटिस्फाई कर रहा है यहाँ पे ये इक्वेशन। तो ये जो ऐसे क्वेश्चन कैसे आएगा, क्वेश्चन पूछेगा कि ये जो हमारे समीकरण है ये, ये इसका क्या हल है, द्वितीय हल है, इसको हम एक चीज और कह सकते हैं, अद्वितीय हल कह सकते हैं, ठीक है, अद्वितीय हल है, ठीक है, अद्वितीय हल, इसी को हम यूनिक सोल्यूशन कहते हैं। क्या कहते हैं, यूनिक सोल्यूशन भी कहते हैं, ठीक है। तो ये पूछ सकता है या फिर कह देगा कि क्या अनंत हल होगा या फिर आपका थर्ड वाला केस आएगा। अब देखिए थर्ड, थर्ड केस में आपका क्या है, आपके पास समीकरण है, यहां पर क्या होता है A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one, C one upon C two और डज नॉट इक्वल टू, ठीक है। तो यहां पर जब आपका ऐसा केस आएगा तो ये, ये देखिए आपका क्या हो गया, ये आपका इंटरसेक्ट हो गया, ये आपका कोइंसिडेंट हो गया, ये आपका पैरेलल हो गया। क्या हो गया, पैरेलल हो गया, पैरेलल लाइंस, ठीक है। इसको पैरेलल लाइंस को आप हिंदी में क्या कहेंगे, समानांतर, समानांतर, ठीक है। जब आपका समानांतर लाइनें होंगी तो यहां पे हल आपका किस तरीके का होगा, हल नहीं होगा, ठीक है ना, हल नहीं होगा, कोई हल नहीं होगा, इसके आगे कोई लगा लीजिए, कोई हल नहीं होगा, ठीक है, कोई हल नहीं होगा। और यहां पे आप लिख सकते हैं नो सॉल्यूशन, नो सॉल्यूशन, ठीक है ना। अब अगर मैं इसका ये कंडीशन पे रख के देखते हैं तो A one upon A two क्या हो जाएगा, वन बाई टू और equal to B one upon B two दो बटा चार और C one upon C two कितना हो गया, माइनस चार बटे बारह, ठीक है ना। तो माइनस माइनस कट गया और ये हो गया आपका A one upon A two B one upon B two आपका इक्वल हो गया वन अपॉन टू, लेकिन C one upon C two equal नहीं हुआ क्योंकि ये एक बटा तीन हो गया, ठीक है। यहां तक बात, बात समझ में आपकी आ गई होगी। केस वन जो आपका है, जो इंटरसेक्ट कर रही है, इसका जो युग्म होता है ये क्या होता है, ये संगत युग्म होता है, संगत युग्म होता है। और याद रखिएगा ये चीजें आपको क्या करनी है, याद रखनी है, याद रखनी है। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा, बिना दिमाग लगाए आपको सॉल्व करना है, ठीक है ना। और जब आपका पैरेलल वाला केस आएगा, पैरेलल वाला, तो क्या होता है, असंगत युग्म होता है, असंगत युग्म होता है। अच्छा, तो आपका जो ये संपाती है ये क्या होगा, संगत होगा या फिर असंगत होगा, संगत या असंगत कौन सा होगा, ठीक है, आपको ये बताना है। तो संगत या असंगत, तो इसके बारे में हम कुछ कह नहीं सकते, हम कुछ कह नहीं सकते, ठीक है ना, कि ये क्या होगा, ठीक है। तो बात समझ में आ गई दोस्तों। ये रही आज की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास, आपका युगपत समीकरण बहुत ही बेसिक तरीके से और शानदार तरीके से मैंने समझाने की कोशिश की है। हो सकता है, उम्मीद करता हूं आपको जरूर समझ में आया होगा। अगला क्लास आपका मेंबरशिप के लिए रहेगा, इसलिए क्लास को जरूर ज्वाइन कर लीजिए और लेखपाल के मैथ्स को बिल्कुल कंप्लीट पढ़िए। Thank you so much, bye bye, take care. आप सभी का समय शुभ हो।